दोस्तों रीटा आयरुवेद की सबसे लोग प्रिया जड़ी बूटियों में से एक है जब यह पानी के संपर्ट में आता है तो यह सावुन के समान बन जाता है इसलिए यह कई तर है कि उद्देशों के लिए प्रियोग किया जाता है जैसे कपड़े दोने से लेकर गहने चमकाने के लिए हम मेंसे बहुत से लोग बालों के लिए इसके लाबों के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं हाला कि इसके फाइदे सिर्फ बालों तक सिमित नहीं है ये हमारे स्वास्त और त्वचा के डे भी बहुत लापकारी है तो आईए जानते हैं रीठा के मुख्य फायदों के बारे में नमबर एक त्वचा के लिए रीठा में प्राकर्तिक कंडीशनिंग गुण होते हैं जो आपके त्वचा को मॉस्च्योराईज करने में मदद करते हैं इसलिए ये त्वचा के सुखेपन को रोकने में मदद करते हैं रीठा एक बहुती अच्छे क्लीनजर के रूप में काम करता है आप होम मेंट फेश वाच के रूप में इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आपके चेहरे पर रीठा लगाने से आपकी स्किन टोन हलकी हो जाती है। नमबर दो एक्ने दूर करें। रीठा आपके पिंपल्स और प्राकेट से छुटकारा पाने में भी मदद करता है। इसलिए अगर आप पिंपल्स से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज से ही इसका उपयोग शुरू कर दें। नमबर तीन एक्जिमा के लिए। रीठा सौ प्रतीशत प्राकरतिक उत्पाद होता है। जो एक्जिमा और सौराइसिस जैसे त्वचा रोकों से निपटने में आपकी साहता करता है। आप शिश्वों में डाइबर के रैशिस का इलाज करने के लिए भी रीठा का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन सुनिशत करें कि आप इसे प्रभावे छेट पर लगाने से पहले पैच टेस्ट जरूर करें। नमबर चार बालो के लिए। रीठा बालो के विकास के लिए सर्वश्रेश्ट होता है। इसलिए यह कई प्रागरतिक हेयर टॉनिक और बालो के समस्याओं का इलाज करने के लिए उपयोग किया जाता है। रीठा को रात भर भीगो कर रखें और फिर शेंपू बनाने के लिए शिककाई पाउडर के साथ मिक्स करने। यह शेंपू जब नियमित आधार पर इस्तिमाल किया जाता है तो यह बालो को साफ करता है। इस फल में पाई जाने वाले विटामिन A, विटामिन D, विटामिन E और विटामिन K आपके बालो को चमक देने और मुलायम बनाने के लिए जाने जाते हैं। नमबर पाँच, डैंडरफ और जूं के लिए। जूं की रीठा प्रकरती में एंटिबैक्टिरियल होता है। इसलिए हैं बैक्टिरिया और स्केल्प इंफेक्शन का हिलाज करता है। रीठा में कीट नाशक गुण भी होते हैं, जो स्केल्प पर जूं मारने में मदद करते हैं। नमबर छे, कपड़े दोने के लिए। बाजार में पाए जाने वाले आम डिटरजिन पाउडर से कपड़े साफ सुतरे तो हो जाते हैं, लेकिर उन में क्यामिकल्स का उप्योग किया जाता है। इससे कपड़ों का रंग खराब हो जाता है। डिटरजिन के रूप में रीठा पाउडर प्रभावी धंग से काड़े करता है, क्योंगी ये कपड़ों के असले धंग को खराब किये बिना कपड़ों के अंदर से धूल निकालता है। नमबर साथ, पाइल्स के लिए। 50 ग्राम रीठा लें और इसे लोहे के प्लेट पर रखिए और एक कटोरे के साथ इसे कवर कर लें। अब लोहे के थाली को कम लौपर रखें जब तक रीठा जलना जाए। अब लौप को बंद कर दें और एक घंटे बाद इन जले हुए रीठा का चून बना लें। अब 20 इसलाम रीठा पाउडर लें और इसे 20 ग्राम बबूर कत्था के साथ मिलाएं। अब इस मिश्रण को 20 ग्राम शाम को मक्षन के साथ खाएं। ये बवासीर के हरबल उपचार में सबसे अच्छा उपाय है। नमबर आठ इम्यूनिटी को मजबूत बनाएं। ये आपकी प्रति रक्षा प्रणाली को मजबूत करते हैं। आप रीठा के मदद से अपने शरीर की गर्मी को बनाए रख सकते हैं। रीठा का रस पीने से आपके कॉलिस्टरॉल के इस्थर को नियंद्रत करने में मदद म होते हैं। रीठा के सेवन से आपको दस्थ और अपत से तुरंत रहत प्राप करने में मदद मिलती हैं। इसके अलावा रीठे का पानी सूजी हुई आखों के लिए एक अच्छा इलाज माना जाता है।